देखिए ये लड्डू आपने कितने रखे थे?
पाँच।
खोलो, आप ही खोलो।
राधे राधे।
पाँच थे कितने?
अरे दो खड़े हैं, बाकी दो खाए हुए हैं।
दो तीन खाए एक
दो लड्डू गायब हो गए।
तीन खाए हुए, हाँ दो गायब हो गए, तीन गायब हो गए।
आधा आधा एक, दो लड्डू गायब हो गए।
हाँ आधा दो लड्डू गायब।
ये है चमत्कार।
जी ये कृपा है, अद्भुत।
पान कैसे रखे थे रात में?
पान एकदम सजा के रखे थे,
सजा कर रखे थे।
हम्म,
ये चबाया हुआ है।
ये देखिए, आपने ही रखे थे ना अपने हाथों से।
जी जी।
जी
ये देखो, खाया हुआ पान। बोलो राधा रानी सरकार की।
जय।
जय।
नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्णा। मैं हूं Rammilan Lodhi और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Rammilan S blog. तो स्वागत करता हूं आप सभी का हमारी भक्ति सारा धारा की इस सीरीज में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज मैं आपको रूबरू कराने वाला हूं निधि वन के सारे रहस्यों से। जैसा कि भगवान श्री कृष्ण आज भी रासलीला रचाने रात में आते हैं इस वन में, और यहाँ पर कोई भी छिप के या कैसे भी देखने का प्रयास करता है तो वो मानसिक रूप से अपंग, गूंगा, बहरा, पागल हो जाता है। ये सारी सच्ची घटना भी मैं आपको एंड में बताऊंगा। इससे पहले मैं आप लोगों को भगवान श्री कृष्ण की संध्या आरती के दर्शन करा के उनकी भी सब चीज़ों के बारे में बता के इसके बाद उस घटना के बारे में बताऊंगा। सो भक्तजनों, अभी हम पहुंच चुके हैं निधिवन में। यहाँ पर कोई भी पेड़ सीधा नहीं होता है, यहाँ पर सारे पेड़ों की लकड़ियाँ टेढ़ी होती हैं क्योंकि ये गोपियाँ हैं इसीलिए। और ये श्रृंगार सज चुका है रात्रि। आ, इनका पूरा मतलब जो जो जमाया जाता है सुबह बिखरा हुआ मिलता है, वो सब चीज़ें यहाँ पर उपस्थित हो चुकी हैं। फिर इसके बाद थोड़ी देर बाद सब देखेंगे। अब आरती हो चुकी है भगवान श्री कृष्ण की और राधा रानी की। इसके बाद पट बंद होंगे, इन्हें सात तालों से जड़ दिया जाएगा, मतलब सात तालों के अंदर कैद कर दिया जाएगा। और फिर सुबह जो दृश्य देखने को मिला मिलेगा वो अद्भुत होगा। तो देखते रहिए ये सब चीज़ें पानी का घड़ा, पान, श्रृंगार का पूरा सामान रख दिया गया है। और बिल्कुल तरीके से अब ये देखो सात तारे लगाए जा रहे हैं। ये देखें आप एक एक करके पूरे सात तारे लगाएँगे। इसके बाद मंदिर परिसर से सभी को बाहर निकालेंगे। ये बंदर अपने आप भाग जाते हैं, यहाँ कोई नहीं रुकता रात में, और जो भी रुक रहा है उन्हें देखते हैं पुजारी और उन्हें बाहर निकालते हैं। यहाँ पर किसी को भी रुकने की अनुमति नहीं है। ये आखिरी गेट है जिसका ताला बंद कर दिया गया है। अब इसके बाद सबको टॉर्च लेके बाहर के लिए निकालेंगे, कोई भी अंदर नहीं रहता, चिड़िया ना कुछ। ये रहस्य है इस निधि वन का, ये देख सकते हैं बिल्कुल सुनसान हो चुका है। अब सुबह होने वाली है तो फिर हम चलेंगे मंदिर में और देखेंगे वहाँ का दृश्य। देख सकते हैं आप यहाँ पर सब कुछ आरती होकर बिखरा हुआ सामान दिखाएंगे, सब चीज़ें दिखाएंगे थोड़ी इंतज़ार के बाद। ये निधि वन में सुबह हो चुकी है और सुबह का नज़ारा है। इसके बाद अब होने वाली है आरती सुबह की, और ये ताले खोलेंगे अभी यहाँ पर पुजारी जी। तो देखते रहिए और बने रहिए वीडियो में। वीडियो में कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। ये ताले खुलने लगे, भक्तजन आ चुके हैं, सामान पूरा बिखरा पड़ा है, जैसा कि रात में कैसा सजा हुआ था आप देखें तो पूरा बिखरा मिलेगा। और यहाँ पर रात में रासलीला करने के बाद श्री कृष्ण और राधा रानी विश्राम करते हैं। ये पान के टुकड़े हैं जो चबे हुए हैं, देख सकते हैं। भगवान आकर यहाँ पर रोज पान चबाते हैं। एक पहले ही हमने वीडियो के आगे दिखाया था, ये एक आप देख सकते हैं। और इसके बाद एक लड्डू वगैरह भी वो खा कर जाते हैं। और ये सारा सामान फैला हुआ, ये साड़ी है जो बिल्कुल अच्छे तरीके से ढकी थी, ये लड्डू हैं, सब कुछ खाया पिया जाए। भक्तजनों ये जो पेड़ हैं ये सब गोपियां हैं जो रात में श्री कृष्ण के साथ नृत्य करती हैं रासलीला का। अब हम बात करने वाले हैं उस सच्ची घटना की जो एक भक्त रोज प्रयत्न करता था छिपकर देखने की, लेकिन पुजारी द्वारा पकड़े जाने पर बाहर निकाल दिया जाता था वन से। लेकिन एक दिन उसने ऐसी जगह खोज ली कि जहाँ बैठ के वो आराम से नृत्य देख सकता था। तो उसने रात में नृत्य देखा और सुबह जब उसे देखा तो उसके मुंह से झाग निकल रहा था और वो बेसुध हालत में था। तो वहाँ पर पुजारी और सभी लोग भक्तजनों ने उसे उठाया और इससे पानी वानी डाल के ठीक किया तो देखा कि वो स्वस्थ नहीं हुआ, बल्कि थोड़ा मानसिक रूप से विक्षिप्त और विक्षिप्त और थोड़ा गूँगा और पागल सा लगने लगा। इसके बाद अपने गुरु के पास गया, उसने सारी घटना बताई एक पेपर पर लिख के कि मुझे इस जीवन में जो चाहिए था वो सब कुछ मैंने देख लिया है, अब मेरी जीने की कोई इच्छा नहीं है। और उसने यही सब एक पेपर पर लिख के गुरुजी को दिया और अपने प्राण तज दिए। तो इस प्रकार से ये घटना काफ़ी लोगों में प्रचलित है। अब जो भी हो, सत्य हो या कुछ, हमें तो दूसरों से ही पता चलता है, तो हम आप लोगों के लिए लाते हैं। और वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और इसको शेयर करें ताकि दूसरे लोगों को धर्म लाभ मिल सके, और लाइक कर दें ताकि आप आने वाले अपडेट सब्सक्राइब करके चैनल को लाइक कर दें ताकि आने वाले अपडेट मिलते रहें। आप सभी का इस प्यारी वीडियो को देखने के लिए हृदय से धन्यवाद।